Hello dear students, welcome to my YouTube channel new foundation classes. आज हम लोग, क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं और उसी को ध्यान में रखते हुए आज से हम लोग रिवीजन स्टार्ट करेंगे, रिवीजन सेशन, ठीक है। तो उसमें सबसे पहला जो टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है वो आपका है रिफ्लेक्शन, ठीक है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो हम लोग वहीं से स्टार्ट करेंगे, class ten reflection of light, reflection of light, ठीक है। तो पहले क्योंकि ये रिवीजन सेशन है बेटा, तो हम ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, सिर्फ आपको बेसिक बेसिक जो एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें हैं उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। क्योंकि रिवीजन सेशन है, अगर लंबा खींचेंगे तो एक चैप्टर काफ़ी टाइम ले लेता है, और because we are going to going to revise the chapter, तो उसमें हमें जल्दी करना पड़ेगा सारा कुछ, ठीक है। क्योंकि सिलेबस इज़ वेरी वास्ट, जो चार पाँच महीने का सिलेबस है वो हम कैसे पॉसिबल है कि हम कुछ ही मिनटों में, कुछ ही घंटों में ख़त्म कर देंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ कंसाइज फॉर्म में सारा कुछ पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग लाइट के बारे में जानेंगे, लाइट क्या है, ठीक है। तो लाइट जो है वो ना तो वेव है, या यूं कहें कि वो वेव भी है और ये पार्टिकल भी है, मतलब पार्टिकल की फॉर्म में भी है और वेव की फॉर्म में भी है लाइट, ठीक है। और लाइट के लाइट वेव भी है और पार्टिकल भी। वेव कैसे है? वेव हम इस तरह से कर सकते हैं कि जैसे डिफ्रैक्शन जो है, डिफ्रैक्शन प्रॉपर्टी ये वेव थ्योरी को सपोर्ट करती है, ठीक है। उससे पहले जो है ये वेव थ्योरी माना जाता था, वेव माना जाता था। डिफ्रैक्शन क्या होता है समझ लो, जैसे मान लीजिए कोई लाइट लाइट सोर्स है, लाइट ऐसे जा रही है, उसके सामने कोई चीज़ आ गई तो समटाइम क्या होता है, लाइट ऐसे ऐसे कोने से साइड से निकल जाती है इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गई वेव थ्योरी। जैसे आपने देखा कि जो पक्षी उड़ रहा होता है, जैसे यहाँ ये सन है और यहाँ पे पक्षी उड़ रहा है कोई ऐसे, तो उसकी शेडो नीचे नहीं बनती, ठीक है। तो ये क्यों, किस वजह से होता है? डिफ्रैक्शन की वजह से या पोलराइजेशन की वजह से होता है, ठीक है। तो ये थ्योरी इसको सपोर्ट करती थी, लेकिन कुछ चीज़ें जिनको सपोर्ट नहीं कर पाती थी। उसके बाद पार्टिकुलेट थ्योरी क्या है, पार्टिकल थ्योरी किसको सपोर्ट करती है? रिफ्लेक्शन को सपोर्ट करती है, रिफ्लेक्शन को सपोर्ट करती है, रिफ्लेक्शन को भी सपोर्ट करती है। तो इस तरह से ये जो है दोनों ही थ्योरी मान्य हो गए और इन दोनों को मिलकर क्या बनी, क्वांटम थ्योरी। तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया क्वांटम थ्योरी थ्योरी। तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि ये क्या है, ये वेव भी है और ये पार्टिकल भी है। क्या लाइट वेव भी है, पार्टिकल भी है, और इसको सपोर्ट करने के लिए कौन सी थ्योरी भी, quantum theory of light, quantum theory of light, ठीक है। तो ये पार्टिकल है, पार्टिकल क्या कहलाते हैं, फोटॉन कहलाते हैं, ठीक है, फोटॉन, ठीक है। इसके जो पार्टिकल होंगे ना फोटॉन कहेंगे। अच्छा, अब लाइट जो है वो दोनों ही है। Light always run in straight line, always run straight ठीक है, स्ट्रेट चलती है। लाइट के बारे में कुछ बातें समझ लें पहले। Light does not required medium, light doesn't required medium. अब यहाँ पे भी आप समझ सकते हो कि लाइट जो है वो मीडियम रिक्वायर्ड होती है, जबकि वेव में तो मीडियम चाहिए, मतलब वेव के लिए मीडियम चाहिए, जबकि लाइट को मीडियम नहीं चाहिए होता। जैसे हमें पता है कि सन जो है बहुत काफ़ी दूर है हमारी पृथ्वी से, ये हमारी पृथ्वी हो गई, और ये जो बीच का स्पेस है यहाँ पर कोई मीडियम तो है नहीं, फिर भी सनलाइट हमारे तक पहुँच जाती है, है ना, फिर भी पहुँच जाती है। इसका मतलब क्या है कि ये जो है light doesn't required any medium, ये सीधी चलती है। इसकी स्पीड क्या है वैक्यूम में three into ten to the power eight metre per second, ठीक है, और three into ten to the power eight, ten to the power eight metre per second, ये इसकी स्पीड है वैक्यूम में, वैक्यूम में, ठीक है। ये लाइट के बारे में कुछ बातें हो गई। लाइट जो है वो, हाँ, क्वांटम थ्योरी हो ही गई है लाइट के बारे में, ठीक है। और क्या, light is necessary to see the objects, object, ठीक है। लाइट जो है ज़रूरी है किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए। अब वही ऑब्जेक्ट हमको दिखाई देता है, यहीं से पॉइंट आगे बढ़ाएंगे हम, जो रिफ्लेक्शन है, हमें वही ऑब्जेक्ट दिखाई देगा जो, अच्छा एक चीज़ और, लाइट के बारे में कुछ और भी बातें हैं, पहले वो समझ लो, फिर हम वापस रिफ्लेक्शन पे पहुंचेंगे तो फिर वापस आ, नहीं आ पाएंगे। तो लाइट जो प्रोड्यूस करते हैं, light producing object, light producing objects, जो लाइट प्रोड्यूस करते हैं ऑब्जेक्ट्स जिनकी अपनी लाइट है, are called luminous object, objects are luminous objects. कौन से होते हैं बच्चा? लुमिनस ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। जैसे कि बल्ब हो गया, जैसे कि सन हो गया, जैसे कि आ, कोई कैंडल हो गई, क्योंकि ये अपनी लाइट खुद है इनकी, ठीक है। और बहुत सारे हैं जो भी अपनी लाइट जिनके पास है, जैसे सी एफ एल हो गई वगैरह वगैरह, ये अपनी लाइट खुद प्रोड्यूस कर सकते हैं, इसलिए ये कहलाएंगे लुमिनस ऑब्जेक्ट्स। तो जो नहीं कर सकते, doesn't produce their own light, बेटा राइटिंग बना जाए, मैं बोल भी रहा हूं इसीलिए, their own light is called as non luminous object. क्या कहलाएंगे? नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। वो क्या कहलाएंगे? नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट हैं। जैसे कि आपको पता है बाकी जो अगर लुमिनस है तो लुमिनस छोड़ दे अगर, तो बचे वो सब क्या है? नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट हैं जो अपनी लाइट प्रोड्यूस नहीं कर सकते, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, हटा रहा हूं।
ठीक है। अब जो नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट है, नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट, देखो लुमिनस जो है वो तो लाइट प्रोड्यूस ही कर रहे हैं, वो हमको दिखाई दे रहे हैं इसी वजह से, लेकिन नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट क्यों दिखाई देते हैं? देखिए, because they can reflect light, ठीक है। अब जो ऑब्जेक्ट लाइट को रिफ्लेक्ट करेंगे वही हमको दिखाई देंगे, जो रिफ्लेक्ट नहीं करेंगे वो हमको नहीं दिखाई देंगे। अब जैसे कोई, कोई चीज़ रखी हुई है, कोई च-, मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये बोर्ड है, तो बोर्ड का हम लोग फ्रंट का सरफेस देख पा रहे हैं, जबकि पीछे का सरफेस हमको दिखाई नहीं दे रहा। क्यों नहीं दिखाई दे रहा? क्योंकि यहाँ से जो लाइट पड़ रही है वो रिफ्लेक्ट होकर कैमरे पर पड़ रही है या मेरे पर पड़ रही है, तो वो हमें ऑब्जेक्ट आसानी से दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि उस पर लाइट पड़कर रिफ्लेक्ट होकर हम तक पहुँच रही है। लेकिन जो ऑब्जेक्ट, जो सरफेस पीछे की तरफ है वहाँ पर लाइट नहीं पहुँच रही, इसलिए वो क्या करता है, वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगा और हमें वो दिखाई नहीं देगा, ठीक है। जो सरफेस सॉफ्ट, जो स्मूथ सरफेस होते हैं, स्मूथ सरफेस, बात को समझिए, मतलब ऑब्जेक्ट का जो है वो, अ, लाइट को रिफ्लेक्ट करना जरूरी है टू सी। अगर उस, वो चाहता है कि मुझे देख पाए कोई भी व्यक्ति, तो क्या होगा, लाइट रिफ्लेक्ट होना जरूरी है और हमारी आईज पर उस रिफ्लेक्शन का पड़ना भी जरूरी है। अगर वो सिर्फ रिफ्लेक्ट कर रहा है और हमारी आईज पे नहीं पड़ रहा वो सरफेस, तो हमें वो नहीं दिखाई देगा। जैसे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है बीचों बीच में और सब तरफ लाइट है, तो हम उसी सरफेस को देख पा रहे हैं, उसी पॉइंट्स को देख पाएंगे जहां से लाइट रिफ्लेक्ट होकर हमारी आईज में पड़ रही है, अदरवाइज वो सरफेस, सरफेस हमको दिखाई नहीं देने वाली, ठीक है। स्मूथ सरफेस हमको जो है, smooth surface are best, best reflector, reflector, ठीक है। जो स्मूथ सरफेस होती है वो सबसे अच्छी रिफ्लेक्टर होती हैं, बेस्ट सरफेस होती हैं, ऑफ, अ, बेस्ट रिफ्लेक्टर होती हैं, और वही सबसे अच्छी इमेज फॉर्मेशन भी करती हैं, वो सबसे अच्छी इमेज फॉर्मेशन भी करेंगी, इमेज फॉर्मेशन। जैसे कि, अ, पॉलिश्ड सरफेस, पॉलिश्ड सरफेस, जैसे कि, अ, मिरर, मिरर को सबसे ज़्यादा स्मूथ सरफेस माना गया है, ठीक है, मिरर से चिकना कोई चीज़ नहीं, तो, अ, पॉलिश सरफेस हो गई, मिरर सरफेस हो गई, और, अ, मेटल्स, मेटल्स, ठीक है, ये सब क्या होते हैं, बेस्ट रिफ्लेक्टर होते हैं। इसीलिए हम जैसे मिरर है तो उसमें हम लोग अपनी इमेज को देख पाते हैं, क्यों? क्योंकि सबसे शार्प रिफ्लेक्शन वो कर रहे हैं। आ, जो मेटल्स होती हैं वो भी थोड़ा स्मूथ होती हैं, बहुत चमकीली होती है, शाइनी होती है, क्यों? क्योंकि वो गुड रिफ्लेक्टर ऑफ लाइट है, ठीक है। और इसी तरह से जो है पॉलिश सरफेस जो होती हैं वो भी हमारी, अ, पॉलिश सरफेस जो है वो भी हम थोड़ी शाइनी होती है, क्यों? क्योंकि वो गुड रिफ्लेक्टर है, ठीक है। अच्छा, अ, एक चीज़ और बताने वाला था, हाँ तो एक चीज़ और, और समझ लो, रिफ्लेक्ट वही लाइट करेंगी जो क्या होंगी, ओपेक होंगी, ये भी समझ लो, ओपेक ठीक है। तीन तरीके के ऑब्जेक्ट होते हैं, एक होते हैं ट्रांस ओपेक, एक होते हैं ट्रांसपेरेंट और एक होते हैं ट्रांसल्यूसेंट। कैसे होते हैं बच्चा? ट्रांसल्यूसेंट, ठीक है। तो ट्रांस ट्रा, ओपेक लाइट, ओपेक ऑब्जेक्ट होते हैं जैसे जो जिनसे लाइट आर पार ना जा पाए, light can not pass, light can't pass them, pass through them, through them, light उनसे पास ना हो पाए तो वो क्या कहलाएंगे, opaque object. Transparent object fully light can pass, light can pass them, जैसे कि ग्लास, ठीक है। और translucent object partially light can pass, मतलब थोड़ी लाइट पास हो पाए, जैसे कि हम आ, बात कर लेते हैं जैसे कोलाइडल सॉल्यूशन, कोलाइडल सॉल्यूशन, ठीक है। जो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं या तो उनमें से क्या लाइट तो कुछ पास होगी और कुछ नहीं पास होगी, मतलब पूरी तरह से पास भी नहीं होगी और पूरी तरीके से रुकेगी भी नहीं, ठीक है। तो वो कहलाते हैं ट्रांसल्यूसेंट। जो सबसे जो अच्छी इमेज फॉर्मेशन करेंगे वो कौन करेंगे, इमेज फॉर्मेशन नहीं, जो सबसे अच्छा हमें दिखाई देगा वो कैसा होगा, ओपेक ऑब्जेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि वो अच्छा रिफ्लेक्टर है। बात समझ में आई? बाकी सारी चीज़ें तो पास ही हो जाएंगी लाइट अपने अंदर से, तो वो हमें दिखेंगी कहाँ से। बात समझ आ रहा? ठीक है, आगे बढ़ेंगे हम लोग। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो गुड रिफ्लेक्टर है वो कौन हो गए, ओपेक ऑब्जेक्ट हो गए, उनमें भी स्मूथ सरफेस जो होती है वो सबसे अच्छा रिफ्लेक्शन करेंगी। जैसे अगर हम ओपेक ऑब्जेक्ट की बात करें, ओपेक ऑब्जेक्ट्स, ओपेक ऑब्जेक्ट्स दो तरीके के होंगे, एक स्मूथ सरफेस वाले होंगे, स्मूथ सरफेस, और एक रफ सरफेस। अरे यार, R O U rough surface, ठीक है। देखो स्मूथ सरफेस पे जो स्मूथ सरफेस के थ्रू जो इमेज फॉर्मेशन होती है वो कैसी होती है, वो इमेज फॉर्मेशन होती है सबसे प्रॉपर। और जो रफ सरफेस के थ्रू इमेज फॉर्मेशन होगी वो कैसी इमेज जो बनेगी वो कैसी होगी, डिफ्यूज्ड इमेज होगी। तो ये जो है प्रॉपर इमेज, ये प्रॉपर इमेज फॉर्मेशन करेगा और ये कैसा करेगा, डिफ्यूज्ड इमेज फॉर्मेशन करेगा, डिफ्यूज्ड इमेज। प्रॉपर इमेज का मतलब हम लोग समझ ही चुके हैं कि जो बहुत ही शार्प इमेज, जैसे आप अगर मिरर के सामने खड़े हो जाए तो आपकी हूबहू इमेज इतनी साफ दिखाएगा कि वाह क्या बात है, साफ बिल्कुल क्लियर है ना। या अभी आप किसी मेटेलिक उसके सामने खड़े हो तब भी आपको थोड़ी सी इमेज और शाइन दिखाई देगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो प्रॉपर इमेज फॉर्मेशन कर रहे हैं, अच्छी स्मूथ सरफेस है, प्रॉपर लाइट को कर रहे हैं। देखो जैसे ये है, मान लो देखो तो ये एक स्मूथ सरफेस दिख रही है, तो यहाँ पे जो फॉर्मेशन होगा एक प्रॉपर पैटर्न में होगा, जो रिफ्लेक्शन होगा वो प्रॉपर पैटर्न में होगा, जिससे कि प्रॉपर आपको एक जो इमेज फॉर्मेशन होगी या जो शाइन होगी वो प्रॉपर मिलेगी। जबकि डिफ्यूज्ड इमेज में क्या होगा, सॉरी जो ऐसा होगा rough image, rough surface sorry, तो वहाँ पे क्या, जैसे ये लाइट यहाँ पे पड़ी तो ऐसे चली गई, यहाँ पे पड़ेगी तो इधर चली जाएगी, यहाँ पे पड़ेगी तो ऐसे चली गई, यहाँ पे गई तो ऐसे, यहाँ पे आई तो ऐसे, मतलब कोई इसका कोई प्रॉपर पैटर्न नहीं है। जबकि यहाँ पे देखो एक प्रॉपर पैटर्न है, सिस्टमेटिक पैटर्न है, यहाँ पर नहीं। तो ये प्रॉपर इमेज बनाएगा, प्रॉपर इमेज क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक पैटर्न है भाई, जिस चीज़ का पैटर्न होगा वही तो आपको अच्छी दिखेगी, दिखने लगेगी दिखने में। और ये जो है ये कैसा है, ये इम्प्रॉपर पैटर्न है, या इसको कहेंगे डिफ्यूज्ड इमेज। तो क्वेश्चन ये बनेगा कि डिफ्यूज्ड इमेज कौन, अ, बनाती है सरफेसेस, तो आप कहेंगे कि डिफ्यूज इमेज रफ सरफेस से बनेगी। ठीक है, एक मिनट बेटा होल्ड करना, मैं, अ, होल्ड रहना, मैं जरा इंक डाल लूँ। ठीक है, तो ये हो गया। अब आप, आपके मन में ये आ रहा होगा सर बार बार रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन कर रहे हैं, अरे यार रिफ्लेक्शन होता क्या है ये तो बताओ। तो मैं वही बताने जा रहा हूँ कि व्हाट इज़ रिफ्लेक्शन एक्चुअली. ठीक है, चलिए समझते हैं रिफ्लेक्शन क्या है। देखिए मेरा पढ़ाने का तरीका यही है, और, अ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि बच्चों को जैसे, अ, बिल्कुल फ्रैंक होके समझें, हर चीज़ को रिलेट करके समझें, और यही मेरा तरीका है पढ़ाने का। देखिए मैं ये नहीं कि स्लाइड वाला, आपने देखा होगा टीचर स्लाइड बना लिए, लिख रहे हैं, मतलब लिखा हुआ पहले से है, बोल बोल के पढ़ा रहे हैं, मतलब, अ, बच्चों को वो चीज़ वो तो बुक में भी लिखी हुई है, है ना, आपको समझना भी चाहिए। तो देखिए अब हम लोग बात करेंगे रिफ्लेक्शन क्या है, what is reflection. Revision session है बेटा, बहुत डीप में नहीं जाएंगे, जल्दी समझेंगे क्योंकि बच्चों के एग्जाम है, चैप्टर मतलब, अ, सिलेबस बहुत वास्ट है, सभी कुछ रिवाइज कराना है हमें एग्जाम तक, तो इसलिए जल्दी जल्दी समझेंगे। ठीक है, रिफ्लेक्शन क्या है, व्हाट इज रिफ्लेक्शन, क्वेश्चन ये होगा व्हाट इज रिफ्लेक्शन. तो सिंपल लिखेंगे bouncing back of light, light is called as reflection. जब लाइट जो है वो बाउंस कर जाती है पीछे, अ, बिल्कुल उसी तरह देखो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन बिल्कुल, क्योंकि जो, अ, फिजिक्स या मैथ्स से जो भी साइंस के लॉ होते हैं वो यूनिवर्सल होते हैं, हर जगह अप्लाई होंगे। जैसे हमें पता है कि जैसे एक ये वॉल है, ठीक है, अब इस पर कोई बॉल, बॉल, ये वॉल है, वॉल, और इस पर कोई बॉल फेंकेंगे, अगर हमने बॉल ऐसे फेंकी तो बॉल ऐसे आएगी, अगर बॉल हमने ऐसे फेंकी तो ऐसे आएगी, है ना। नोटिस किया ही होगा, घर पे हमने तो बहुत खेला ऐसे मार मार, जब अकेले होते थे तो भैया कोई खेलने वाला अगर नहीं है तो बॉल ऐसे फेंक रहे, कैच कर रहे हैं, फेंक रहे, कैच कर रहे हैं, तो क्या करते थे वो सेम अगर सामने की तरफ मार रहे हैं तो वो सामने आती थी, अगर मान लीजिए तिरछा फेंका तो वो तिरछा ही जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से जाएगा। सेम रूल्स फॉलो कौन करता है, रिफ्लेक्शन, लाइट का जो रिफ्लेक्शन है वो भी फॉलो करता है सेम रूल।
अंडरस्टैंड? तो रिफ्लेक्शन क्या है? Bouncing up back of light. Reflection क्यों जरूरी है? टू सी द ऑब्जेक्ट। जो ऑब्जेक्ट लाइट को रिफ्लेक्ट करेंगे वही हम देख पाएंगे, जो ऑब्जेक्ट रिफ्लेक्ट नहीं करेंगे लाइट, मतलब रिफ्लेक्ट तो सभी कर रहे हैं बट रिफ्लेक्ट होने के बाद हमारी आंखों में वो लाइट पड़नी भी चाहिए। अगर वो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आइज पे आ रही है तब तो वो ऑब्जेक्ट हमको दिखाई देगा, और अगर वो नहीं आ रही है हमारी आँख तक तो हम उसे ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाएंगे, ठीक है। तो रिफ्लेक्शन इज रिक्वायर्ड। रिफ्लेक्शन एक प्रॉपर्टी है, सरफेसेस की प्रॉपर्टी है एज वेल एज लाइट की प्रॉपर्टी। लाइट तो अपने आप में क्योंकि पार्टिकुलेट थ्योरी को ये जो है वो सपोर्ट करती है, तो टकरा के लौटेगी कहीं ना कहीं तो जाएगी, ठीक है। तो वो हो गया हमारा। और रिफ्लेक्शन जो है, रिफ्लेक्शन की क्वालिटी वो आपकी सरफेस पे डिपेंड करती है। जितना स्मूथ सरफेस उतना ही अच्छा रिफ्लेक्शन और उतनी ही अच्छी इमेज फॉर्मेशन। और जो सबसे रफ सरफेस होगा तो उसमें रिफ्लेक्शन भी बैड होगा और उस पर जो है हमें प्रॉपर इमेज नहीं मिलेगी। वो कैसी इमेज होगी? डिफ्यूज्ड इमेज होगी, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे रूल्स की। तो rules of reflection, rules of reflection देखो फर्स्ट लॉ क्या है, या लॉ कह सकते हैं लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। तो फर्स्ट लॉ क्या है कि angle of, angle of incident ray is equals to angle of reflected ray. क्या? एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। तो angle of incident ray is equals to angle of reflected ray. देखिए, देखिए ये वाला, ये इंसिडेंट रे है जिसे आई से डिनोट करेंगे, ये रिफ्लेक्टेड रे जिसे आर से डिनोट करेंगे। और जो एंगल होगा वो एंगल किसके साथ होगा? नॉर्मल के साथ जो एंगल बनेगा, जो नॉर्मल के साथ एंगल बनेगा वो इक्वल होगा। दिस, ये नहीं, ये वाला। अब, अब इसलिए ये इक्वल है तो ये भी होंगे, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि कई बार क्वेश्चन में फंस जाते हैं आप, अभी बताऊंगा कहाँ पे। तो आपको ये याद रखना है कि ये वाला एंगल, ठीक है, दिस वन, क्योंकि जब जैसे, अ, वो वाले क्वेश्चन आते हैं ना इस तरह से कि दो मिरर रखे हुए हैं और उनके बीच में एंगल ऐसे लाइट आई इस एंगल पे पड़ रही है, तो आपको ये वाला एंगल पहले फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप यहाँ पर से इस वाले एंगल को इक्वल करके कर पाएंगे। तो वो हम लोग अभी क्वेश्चन में करेंगे तब समझ में आएगा। फिलहाल आप ये ध्यान रखें कि एंगल विद द नॉर्मल आपको लेना पड़ेगा। तो angle of incident ray is equal to angle of reflection is is equal to R. ये तो लॉ फर्स्ट हो गया, पता ही होगा सबको, बच्चों को पता है पहले से, क्योंकि रिवीजन है तो रिवीजन सभी के लिए होता है। कुछ बच्चे नहीं पढ़ पाए हैं पूरे, मान लीजिए साल नहीं पढ़ा, कोई कारण रह सकता है, तो वो भी अपने आसानी से समझ पाए, ठीक है। बाकी दूसरा क्या है, normal surface and incident ray ray and reflected ray, reflected ray fall और situated on the same point, same point, ठीक है। जैसे हम इसको अगर समझें तो ऐसे समझ सकते हैं, देखिए जैसे ये है तो ये कंपलसरी, जैसे ये पॉइंट पी है तो सारी की सारी फॉर्मेशन इसी पॉइंट पर होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि भाई ये, ये इधर आ गया, नॉर्मल ये रह गया और ये इधर हो गया और ये इधर हो गया, या ऐसे कुछ टेढ़े मेढ़े कुछ भी, मतलब एक प्रॉपर पैटर्न इसका यही है हर बार। ऐसा नहीं हो सकता कि ऐसे आई ऐसे चली गई, रिफ्लेक्टेड है और इंसिडेंट है, ये कुछ नहीं, एक ही पॉइंट पे सारे के सारे आएँगे, ठीक है। तो, अ, ये सरफेस वाला चाहे हटा दो, इसमें मेन आता है normal, incident ray and reflected ray fall on the same point of the surface. तो सरफेस की जरूरत नहीं, सरफेस हटा सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये इस तरह से इसका हो गया सेकेंड लॉ, ठीक है। एक चीज़ ध्यान देना, normal is always 90 degree to the surface. Normal जो है वो हमेशा 90 डिग्री टू द सरफेस रहता है, आपको याद रखना है। जैसे कोई सरफेस है, मान लीजिए हम कर्व सरफेस एक ले लेते हैं, ये है कर्व सरफेस, तो इसका ये वाला तो कर्व्ड है ना, तो यहाँ पे 90 ऐसे होगा, जबकि यहाँ पे 90 ऐसे होगा, जबकि यहाँ पे 90 ऐसे होने वाला है, ठीक है। 90 डिग्री मतलब नॉर्मल ऐसे होने वाला, नॉर्मल यहाँ पर ये होगा, यहाँ पर ये, यहाँ पर ये, क्योंकि ऑलवेज ही क्या बनाना है इसको, ऑलवेज बनाना है 90 डिग्री विद द सरफेस. बात समझ आई? तो नॉर्मल जो है हमेशा सरफेस पे 90 डिग्री होता है, ठीक है। अब हम लोग आगे बात करेंगे, ये तो लॉज हो गए इसके, ठीक है। अब इमेज फॉर्मेशन पे आ जाते हैं, इसको हटा रहे हैं। इमेज फॉर्मेशन, इमेज कैसे बनती है, मैं कह रहा हूँ इमेज, तो इमेज फॉर्मेशन। इससे पहले जरा सरफेस के बारे में समझ लो, फिर उसके बाद समझते हैं थोड़ा, फिर डिटेल में आगे जाएँगे। देखो तीन तरीके के सरफेस पाए जाएँगे। देखो एक प्लेन होगा, प्लेन, ठीक है, एक हो गया, मतलब दूसरे हो गए कर्व्ड, कर्व्ड सरफेस, ठीक है। प्लेन तो आपको पता है, प्लेन मिरर हो गया, मिरर ही होंगे तीनों ही, फिलहाल हम लोग को यहाँ पे मिरर के बारे में पढ़ना है, ठीक है। और एक होगी कर्व्ड ऐसे, जिसे बोलेंगे कन्वेक्स सरफेस, और एक होगी ऐसे, जो हो गई कनकेव, ठीक है, ये हो गई कनकेव। तो तीन के बारे में हम लोगों को पढ़ना है जो रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होंगी। तो हम लोग पहले प्लेन के पढ़ते हैं, प्लेन, प्लेन जिसमें हम लोग सबसे अच्छा लेंगे जो कि होता है मिरर, ठीक है। तो प्लेन मिरर के बारे में पढ़ेंगे बेसिकली, ठीक है, प्लेन मिरर। फिर इसके बारे में हम लोग बाद में चर्चा करेंगे कर्व्ड सरफेसेस जो हैं उनमें कन्वेक्स और कनकेव मिरर की, ठीक है, क्योंकि सबसे बेस्ट को लेके चलेंगे तो फिर बाकी तो उसके नीचे तो फिर अनलिमिटेड है, क्योंकि कोई लिमिट नहीं, लेकिन बेस्ट के बारे में, बेस्ट कौन सा होता है, बेस्ट होता है हमारा मिरर। तो हम लोग प्लेन मिरर के बारे में बनेंगे, समझेंगे कि हाउ इमेज फॉर्मेशन अकर, ठीक है। देखिए जैसे मान लीजिए ये एक हमारा मिरर है, ठीक है, अब एक पॉइंट ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, हम्म, अब पॉइंट ऑब्जेक्ट यहाँ पर है तो क्या होगा, ये जैसे ये नॉर्मल हो गया, ऐसे आएगा, ऐसे टकरा कर एक रे तो ये चली गई, ठीक है, दूसरी रे ये आई और ये टकरा के यहाँ पे, यहाँ से अगर हम यहाँ पे कोई आई है मान लो, जहाँ जो देख रही है इमेज को, तो इमेज फॉर्मेशन कहाँ पे होगा, देखिए ये इमेज के मतलब, अ, मिरर के पीछे, ठीक है, behind the mirror. Image formation आपने देखा होगा कि इमेज जैसे कोई टीवी रखा हो, आप यहाँ पे हो तो आपको टीवी इसमें दिखाई देगा मिरर में, है ना। तो आप देख सकते हो कि इस तरह से इमेज फॉर्मेशन होती है प्लेन मिरर में। हम our, our eye can not recognise the reflection, उसे रिफ्लेक्शन से मतलब नहीं है, वो तो ये देखेगी कि भाई लाइट हमेशा वो स्ट्रेट लाइन ही इमेज करती है। मतलब ये बात आपको ध्यान रखना कि eye always image that light comes straight line, मतलब स्ट्रेट आ रही है, लाइट कम्स स्ट्रेट, सीधे उसकी आँख मतलब आँख में पड़ रही है। तो अब वो तो नहीं समझ रही कि ये रिफ्लेक्ट होके ऑब्जेक्ट यहाँ पे, तो ये लाइट रिफ्लेक्ट होके आ रही है, वो ये देखेगी कि रिफ्लेक्ट, तो वो एक इमेज फॉर्मेशन हमारा माइंड अपने आप करेगा कहाँ पे, स्ट्रेट, स्ट्रेट लाइट को, लाइन को बढ़ाए, जहाँ पे वो मिलेगी वहीं पर इमेज फॉर्मेशन हो जाएगा। बात समझ में आई? तो इसमें इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ है, समझ लें कि जो, जो इमेज फॉर्मेशन होगी, जो इमेज होगी उसकी डिस्टेंस, जैसे ये मान लीजिए एक्स डिस्टेंस पे था क्या ऑब्जेक्ट, तो ये कहाँ पे हो गया, ये भी एक्स पे ही रहेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन भी पूछा जाता है, मान लीजिए उन्होंने कह दिया कि एक ऑब्जेक्ट जो है 20 मीटर दूरी पर है, अ, मिरर से, तो बताओ इमेज कितनी दूरी पर होगी, तो इमेज भी कितनी दूरी पर होगी, 20 मीटर की दूरी पर होगी, ठीक है बेटा। अगर उन्होंने कह दिया कि बताओ इमेज और ऑब्जेक्ट के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, तो टोटल कितनी हो गई, 40 हो गई। बात समझ में आ रही है? आ रही है? नहीं आ रही तो मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, फिर से बताऊंगा। जैसे एक सवाल जैसे ये है मान लो, तो वो कहेंगे कि भाई एक जो इमेज है, जो ऑब्जेक्ट है वो 20 मीटर की दूरी, 20 मीटर की दूरी पर, अरे <laughs> सॉरी 30 मीटर की दूरी पर है, ठीक है। अब उन्होंने पूछ लिया कि बताइए इमेज और ऑब्जेक्ट के बीच की डिस्टेंस क्या है, तो इमेज ऑब्जेक्ट कितना हो गया 30, क्योंकि 60, क्योंकि 30 ही दूरी पर ये भी बनेगा, जो इसकी इमेज फॉर्मेशन होगी वो भी 30 मीटर की दूरी पर ही होने वाली है, ठीक है। तो सिमिलर साइज का इसमें जो इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी, सिमिलर साइज की होगी, वर्चुअल होगी और होगी साथ में कैसी, इक्वल डिस्टेंस पे। बात समझ में आई? मिरर से उसकी दूरी इक्वल होगी जितनी की ऑब्जेक्ट की है। अब यहाँ पे एक नई बात आ गई, वो भी बताना जरूरी है। बात आ गई वर्चुअल इमेज की। वर्चुअल इमेज क्या होती है, वर्चुअल इमेज और रियल इमेज क्या होती है भाई, ये भी बड़ी समस्या आ गई इमेज, ठीक है। तो वर्चुअल इमेज क्या होती है, तो image which can not can't find on screen, मतलब जो इमेज हमें स्क्रीन पर ना मिले, जिसको हम स्क्रीन रख दें वो उस पर हमें वो कोई इमेज फॉर्मेशन ना हो, तो वो क्या कहलाएगी, वर्चुअल इमेज कहलाएगी भैया, वर्चुअल इमेज, ठीक है। और जो इमेजेस रियल इमेज कौन सी होंगी, रियल इमेज जो कि कन्वेक्स, कन्वेक्स मिरर बनाता है, वो हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे। Real image can make, can find, find on screen. बेटा बोल भी रहा हूँ तो आप समझ सकते हो, भले राइटिंग समझ में ना आ रही, बट राइटिंग में ऐसी है, कोशिश कर रहा हूँ सुधारने की, बट फिर भी ठीक है। तो वर्चुअल इमेज क्या है, जो इमेज हमको स्क्रीन पर मिल जाए, जैसे अब ये वाली इमेज हमको स्क्रीन पर नहीं मिलेगी, क्यों नहीं मिलेगी, क्योंकि ये बिहाइंड द मिरर है और हम यहाँ पर स्क्रीन लगा नहीं सकते, और सामने की स्क्रीन लगाएंगे तो हमको इमेज मिलने वाली नहीं है, ठीक है। इमेज आपको सिर्फ जो है वो कन, कन, कनकेव जो बनाता है, कनकेव मिरर जो बनाएगा वही आपको स्क्रीन पे मिलने वाली है। तो वर्चुअल इमेज और रियल इमेज आपको समझ में आ चुकी होगी, ये कैसी, ये इक्वल डिस्टेंस पे। अब आप इतना समझ ही गए होगे किस तरह से इमेज फॉर्मेशन होती है। देखिए ये आया नॉर्मल और ये सेम एंगल पे गया, फिर ये दूसरी रे आई नॉर्मल सेम एंगल पे, ऐसे बहुत सारी रेज आती है। आप ये मत सोचना कि कोई दो रेज, कोई भी बहुत सारी अनलिमिटेड रेज हैं, कोई भी एक रे दो रे लेके आप आराम से डायग्राम बना सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया इसका प्लेन मिरर के थ्रू बनने वाली इमेज, ठीक है। अब बात करेंगे, आ, हाँ वर्चुअल और रियल इमेज भी हो गई, ठीक है। अब आगे बात करते हैं।
एक होता है लेटरल इन्वर्जन, एक टर्म होता है लेटरल इन्वर्जन, लेटरल इन्वर्जन। देखो लेटरल इन्वर्जन क्या होता है, जैसे हम लोग कहीं पे मान लो किसी मिरर के सामने खड़े हैं और टी शर्ट पे क्या लिखा हुआ है, टी शर्ट पे लिखा अनुज, ठीक है, तो वो क्या होगा, जो आपका लेफ्ट हैंड साइड का है वो उसमें राइट हैंड साइड हो जाएगा, और जो राइट हैंड साइड है वो कैसा हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे बनेगा। हम्म, यार ये तो हमने टास्क गलत ले लिया, खैर ये बन नहीं रहा वैसे, ठीक है। लेटरल इन्वर्जन आप ऐसे समझें कि ए, जैसे ए और बी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा बी और ए, ठीक है। तो जो आपका लेफ्ट था वो अंदर राइट कहलाएगा, जो राइट होगा वो लेफ्ट कहलाएगा। शायद बना अभी भी नहीं सही, खैर बेटा ये थोड़ा सा डाउटफुल है, आप मतलब समझ लेना। ऐसे समझो कि जो हमारा लेफ्ट होगा, मतलब लेटरल इन्वर्जन का मतलब है कि लेफ्ट राइट, जो हमारा लेफ्ट होगा वो अंदर उस इमेज में जो है वो राइट हो जाएगा उसका, ठीक है, क्योंकि ऐसे हो जाएगी ना इस तरह से, समझिएगा। जैसे मान लीजिए हम ऐसे खड़े मिरर के सामने, तो इमेज कैसी होगी, इमेज ऐसी होगी, तो जो मेरा उधर लेफ्ट था तो उसमें कैसा हो जाएगा, उसमें वो राइट कहलाएगा। बात समझ में आई? तो इस तरह से समझ लें। लेटरल इन्वर्जन क्या है कि लेफ्ट टू राइट चेंज, इसको है लेटरल इन्वर्जन। जैसे कि एम्बुलेंस, एम्बुलेंस में क्या होता है, उल्टी लिखी होती है ना एम्बुलेंस, एम्बुलेंस में उल्टा लिखा होता है, क्यों लिखा होता है, जिससे कि वो मिरर में सीधा दिखाई दे, और सीधा लिखा होगा तो कैसे दिखाई देगा, उल्टा दिखाई देगा, इसलिए एम्बुलेंस में कैसा लिखा होता, उल्टा लिखा होता है, जिससे आगे जाने वाले जो वाहन है उनमें मिरर में वो पीछे की तरफ क्या दिखे, जब वो दिखे तो वो लगे कि हाँ एम्बुलेंस आ रही, क्विकली समझ जाए, ठीक है। तो ये है लेटरल इन्वर्जन। बात समझ में आई? अब हम लोग बात कर लेंगे प्लेन मिरर का इस्तेमाल कहाँ पे होता है, यूजेस क्या है प्लेन मिरर के, ठीक है। तो यूजेस, इमेज फॉर्मेशन आपने सीख ही लिए, यूजेस क्या है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा। यूजेस क्या है, यूजेस क्या है कि हम लोग अपनी इमेज फॉर्मेशन, इमेज देखने में हेल्पफुल होते हैं, इमेज सीन, हम लोग इमेज अपनी देख पाते हैं। दूसरा आ, उसमें लगे होते हैं, ज्वेलरी शॉप में लगे होते हैं, शॉप्स में, ठीक है, जिससे वो पूरी दुकान पे नज़र रखी जा सके, देख सकें उसको, है ना। और बताइए कहाँ पे इस्तेमाल होता है। ठीक है, कुछ यूजेस आपको याद कर लेने हैं, आ, सोच के बताइए कुछ एक यूजेस मिरर के, मिरर के, मिरर के, मिरर के, मिरर के शेविंग वगैरह में इस्तेमाल करते हैं हम लोग, है ना, सैलून में इस्तेमाल किए जाते हैं क्योंकि अच्छी इमेज फॉर्मेशन करते हैं इसलिए सैलून वगैरह में। तो ये कुछ आप यूजेस जो हैं उन्हें याद कर लेना। बाकी आज का सेशन जो है इतना ही रखते हैं, और फिर मैं कुछ और जल्दी से जल्दी डाल डा, डालूंगा और आपका पूरे के पूरे चैप्टर्स रिवीजन होते रहेंगे। नेक्स्ट सेशन में हम लोग जो है बात करेंगे कुछ एक क्वेश्चंस की इससे रिलेटेड, और बात करेंगे हम लोग जो हमारे कर्व सरफेसेस हैं, ठीक है। और आपको अगर सेशन पसंद आया हो लाइक करें, सब्सक्राइब करें प्लीज़। कोई अगर समस्या आई हो, देखिए nobody is God, God तो कोई है ही नहीं, गॉड से भी गलती होती है, तो गलती है कहीं कोई मिस्टेक लग रही हो तो आप ज़रूर बताएं। और बाकी अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करें। Thank you so much.